नमस्कार जी, राम राम जी सभी को आदमपूर विदानसवा में आज बार समंद मंडल की कारेकारनी है हम सभी कारेकरता एक हरीजन चोपाल में कठा हुए अपनी कारेकारनी की बैठेक करने के लिए आदमपूर विधानसभा चुनाव से बीजेपी के लिए चुनाव लड़ चुकी बीजेपी निता सोनाली फोगाट के मुश्किलें कम होने का नाम नहीं लिए रही है जी हाँ आपने सही सुना भाज़पा नित्री सोनाली फोगाट अब नए विवाद में घृती हुई नजर आ रही है फेस्बुक पर लाइव के दोरान अनुसूचित जाती से समबंधित प्रतिबंधित शब्द का इस्तिमाल करने पर एक्टविस्ट रजत कलसन ने कानूनी नोटिस भेजा है कलसन ने सोनाली फोगाट से सारवजनिक रूप से माफी मागने की बात कही है वीडियो उस शब्द के बारे में सभी प्रदेशों के चीफ सेकरेटरीज को युनिन टरिटरीटीज चीफ सेकरेटरीज को बातादार गोर्मेंट की नोटिफिकिशन जारी की हुई है इस शब्द को प्रतिबंधित कर दिया गया है सेकिंड गोर्मेंट ओफ हरियाना ने भी इस बारे में नोटिफिकिशन जारी की हुई है कि इस शब्द का इस्तेमाल समन्ने और सरकारी कामकाज में बिल्कुल परतिवंग दित है इस मामले में मानने जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने भी एक मंजू देवी बनाम होमकार सिं अलुवालिया का एक केस था 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने भी उस केस में काया कि यह जो शब्द है यह इंसल्टिंग है अपमांजनक है और अपरादिक है ऑफेंसिव है और जो SCSTX का सेक्षिन 3.1.r और 3.1.s है अगर कोई यह शब्द बोलता है तो इसके तहते अपराद है उ और पनीशेवल ओफेंस है तो हम लोगोंने इस मामले में हम पहले कंप्लेंट कर सकते थे लेकिन हम लोगोंने पहले इसमें एक जो यह भाजपानेत्री सवरानिसोनाली फोगाट है इसको लीगल नोटिस बेजा है 15 दिन का हमने इनको समय दिया है कि आप इस मामले में जिस प्लेट फॉर्म से शोशल मेडिया से आपने वीडियो वायरल किया है अबना और उसमें हम लोगों के लिए अपतिजनक शब्द का इस्तेमाल किया है उसी फेस्बुक का इस्तेमाल करा आप लाइवा कर माफि मांगे अधरवाइस फिर हमारे जो कानूनी रास्ते खोले हैं ह हम इस बारे में एक अपरादिक मुकदमा भी आपके खिलाफ दर्ज कराएंगे हम इस बारे में आपके खिलाफ अदालत का रुख भी करेंगे तो यह नोटिस आज ही हम लोगोंने वेज़ा है जो आपको बता दें कि बीते 24 जुलाई को सोनाली फोगाट आदमपूर के बाल समंद अक्षेतर के कारेकरताओं की मीटिंग में शामिल होने पहुंची थी इस दवरान किसानों ने मीटिंग का विरोध भी कर दिया था और एसी बीच सोनाली फोगाट पेजबुक पर लाइव आई थी अधिवक्ता रजत कलसन ने आरोप लगाया कि इसी वीडियो में सोनाली फोगाट से अनुसूचित जाती से समबंधित एक शब्द का इस्तेमाल किया जो केंद्र वा राजी सरकार द्वारा प्रतिबंधित किया गया है उन्होंने कहा कि सोनाली फोगाट के सोचल मीडिया पर लाखो फोलोवर्ट जिन्होंने सभी ने इस वीडियो को देखा वा इस वीडियो के माध्यम से सोनाली फोगाट ने पूरे अनुसूचित जाती वर्ग को अपमानित करने का काम किया है बतादे कि एक्टवेस्ट वा अधिवक्ता रजट कलसन अनुसूचित जाती के अधिकारियों को लेकर लंबे समय से काम कर रही है ऐसे पूर्व कलसन करकेटर युवरा सिंग अभिनेतरी युविका चोधरी वा मुन्मुन दत्ता के खिलाव भी शेकायत दे जुके हैं इन मावलों में पुलिस जाच कर रही है अब सोनाली फोगाट के खिलाफ प्रतिबंधित शब्द इस्तिमाल करने पर नोटिस भेजा गया है हासी से संदीप सेनी पंजाब केसरी टीबी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद